Okay so hi everyone तो अगर मैं आपको ऐसा बोलूं कि सदर्न ओंटारियो में एक ऐसा शहर है जो इतना कैश फ्लो पॉजिटिव है कि इतने सारे इंटरेस्ट रेट हाइक्स के बावजूद भी वो कैश फ्लो पॉजिटिव है, तो उसके लिए आपको अल्बर्टा, सस्कैचुअन, विनीपेग, हैलीफैक्स जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ओंटारियो में रहते हुए उस शहर में इन्वेस्ट कर सकते हो जैसे मैंने किया। तो उस शहर के बारे में आज बात करते हैं। Let's begin. हाँ जी, तो जो शुरू से साथ है उनको पता होगा कि वो कौन सा शहर है जहाँ पे मैंने अपना पहला घर लिया कनाडा में। That city is SARNIA. इस वीडियो को बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट रखते हुए हम ये डिस्कस करेंगे कि मैंने SARNIA शहर क्यों चूज़ किया। That is because of that one reason जो भी मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया कि ये मेरे हिसाब से, मेरी पर्सनल रिसर्च के हिसाब से सदर्न ओंटारियो का सबसे ज़्यादा कैश फ्लो पॉजिटिव सिटी है and that we will discuss why and how. सबसे पहले लोकेशन ये है, one of the border cities. Southern Ontario में जो तीन बॉर्डर सिटीज़ है मेन, एक है विंडसर जो यहाँ पे है, फिर है एक नायग्रा जो यहाँ पे है, और फिर एक SARNIA जो यहाँ पे है। तो जिनको नहीं पता उनके लिए ब्रीफ इंट्रोडक्शन है कि SARNIA एक्चुअल में है कहाँ। तो जैसा मैंने कहा कि बड़ा छोटा सा प्यारा सा शहर है, एक यहाँ पे कॉलेज है, पॉइंट एडवर्ड सिटी। ऐसा कहा जाता है <laughs> कि हर चीज़ जिसके लिए SARNIA फेमस है वो एक्चुअली पॉइंट एडवर्ड में है। यहाँ पे एक बहुत फेमस कैनेटारा बीच है, बड़े बड़े गोल्फ कोर्स हैं, ब्लू वाटर ब्रिज है जो यूएस के साथ कनेक्ट करता है, वो सब कुछ पॉइंट एडवर्ड में है। डिस्टेंस वाइज लंदन अगर आपको पता है तो लंदन से ये एक घंटे की ड्राइव पे है। और यहाँ पे जो टेनेंट्स आते हैं वो बेसिकली दो तरह के होते हैं। एक होते हैं स्टूडेंट्स जो लैम्बटन कॉलेज पढ़ने आते हैं, और दूसरे होते हैं टेम्पररी वर्कर्स जो यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज हैं, पेट्रोकेमिकल फैक्ट्रीज, जो वहाँ पे टेम्पररीली काम करने आते हैं। लैम्बटन कॉलेज में total ten thousand plus full time students हैं, जिसमें से thirty five percent international students हैं, और वो नंबर ग्रो हो ही जा रहा है क्योंकि जैसा हमने बहुत पहले भी डिस्कस किया जब सचिन आया था, अभी कोप वाले प्रोग्राम्स हैं, यहाँ समर ब्रेक होती है, फीस भी कम है वगैरह वगैरह। उस वजह से यहाँ पे हर सेमेस्टर में देखा जा रहा है कि international students, specifically Indian students का नंबर बढ़ ही रहा है, जिसकी वजह से अब घर तो लिमिटेड है। SARNIA ऐसा शहर भी नहीं है जहाँ पे बहुत सारे नए घर बन रहे हैं जैसे कैलगरी या लंदन या किचनर वगैरह में बन रहे हैं, तो SARNIA में नए घर उस लेवल से नहीं बन रहे जितने बाकी ग्रोइंग सिटीज में बन रहे हैं। तो उस वजह से यहाँ पे हाउसिंग शॉर्टेज है इतनी ज्यादा कि जब मैं मूव हुआ था SARNIA में और मेरे घर पे वो जो मेल बॉक्स में ना लैम्बटन कॉलेज के पैम्फलेट आए हुए थे कि if you want to work with Lambton College for student accommodation, वो इनवाइट कर रहे थे बेसिकली कॉलेज वाले। तो ऐसा सिनेरियो बन गया था सितंबर इंटेक में ऑलमोस्ट। दूसरे जो मैंने सीजनल या टेम्परेरी वर्कर्स की बात की, वो आते हैं इन फैक्ट्रीज में काम करने, पेट्रोकेमिकल फैक्ट्रीज हैं, नोवा की, शेल की, एसो की, एनब्रिज की। और यूजली ये जो कंपनीज हैं, फैक्ट्रीज हैं, ये वो टेम्परेरी वर्कर्स के लिए जो अकोमोडेशन के प्राइसेस होते हैं वो रीइम्बर्स कर देते हैं। उनका रेंट्स, उनके लिविंग एक्सपेंसेस उनके पैकेज में इंक्लूडेड होते हैं। तो अगर बाय चांस बहुत ज्यादा रेंट भी चार्ज किया जा रहा है तो ये वर्कर्स को कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कंपनीज की तरफ से सारा रेंट रीइम्बर्स हो रहा होता है, जिस वजह से रेंट्स समर के दौरान जब इन फैक्ट्रीज में बहुत सारे वर्कर्स आ रहे होते हैं समर्स में, मई जून या अक्टूबर तक का जो टाइम होता है, वहां पे वीकली रेंट्स ही 300-400 तक पहुंच जाते हैं एक एक रूम के, अगर फर्निश्ड है तो। क्योंकि ये वर्कर्स अब लॉन्ग टर्म लीज नहीं साइन कर सकते क्योंकि टेम्परेरी जॉब्स होती हैं, इनको वीकली रेंट वाला हिसाब किताब ही चाहिए और वो होता है एक्सपेंसिव, तीन सौ, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ डॉलर वीकली के हिसाब से। और जब उस प्राइस पे कुछ रूम्स रेंट आउट हो रहे होंगे तो जनरली भी मार्केट ऊपर हो जाएगी ना, तो नॉर्मली भी स्टूडेंट्स को इतने कई बार एक्सपेंसिव रूम्स लेने पड़ते हैं। वो हालांकि लॉन्ग टर्म लीज साइन कर देते हैं, लेकिन फिर भी रेंट्स जो हैं वो ब्रैम्पटन किचनर के कंपैरिजन में है। मतलब जितने ब्रैम्पटन किचनर जैसे शहरों में रेंट्स चार्ज हो रहे हैं वहां पे तो चलो प्रॉपर्टी प्राइसेस ही ज्यादा हैं, उतने ही रेंट SARNIA में भी चार्ज किए जा रहे हैं। And the reason might be this. अगर एरिया वाइज रेंट की बात की जाए तो SARNIA का जो डाउनटाउन वाला एरिया, मतलब साउथ और टुवर्ड्स the US border वाला जो एरिया, वो सबसे लो रेंट वाला है। यहाँ पे यहाँ पे प्रॉपर्टी प्राइसेस भी बहुत कम है और रेंट्स भी बहुत कम है क्योंकि लैम्बटन कॉलेज से बहुत दूर है। जो नॉर्थ वाला एरिया है, हाईवे के ऊपर वाला एरिया, लेक की तरफ वाला एरिया, वहां पे ज्यादा फ्लेक्सिबल स्केड्यूल नहीं है बसेस का, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ज्यादा प्रेफर नहीं करते। अगर आपके पास कार वगैरह है तो ये बहुत अच्छा एरिया, ज्यादातर फैमिलीज यहाँ पे रहती हैं, बड़ा पॉश एरिया माना जाता है नॉर्थ साइड को। बट अगर आपके पास कार है तो तो जो प्राइम एरिया हो गया स्पेसिफिकली स्टूडेंट्स के लिए वो हो गया ये, जहां पे एक एक रूम कई बार वन वन थाउजेंड डॉलर्स का भी रेंट आउट हो जाता है, five hundred sharing, just because of its proximity to Lambton College. अब इतने high rents, Brampton Kitchener level के रेंट्स उस जगह पे जहां पे प्रॉपर्टी प्राइसेस ब्रैम्पटन के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट हाफ से कम है और किचनर के कंपैरिजन में हाफ ही है, तो आप इमेजिन करो कि मॉर्गेज आपकी हाफ हो गई है उन बड़े शहरों के कंपैरिजन में, लेकिन रेंट्स उतने ही हैं because of so many reasons जो भी हमने डिस्कस किए हैं। उस वजह से SARNIA इन my experience इतना ज्यादा कैश फ्लो पॉजिटिव सिटी बना हुआ है। अगर प्रॉपर्टी प्राइसेस की बात करें तो फिलहाल आप ग्राफ देख ही रहे हो कि ग्रेजुअल इंक्रीज ही है। काफी टाइम तक ये ढाई लाख से नीचे के घर यहाँ पे आराम से मिल रहे थे 2016-17 तक। उसके बाद प्राइसेस बढ़ने शुरू हुए, थोड़े कोविड के दौरान बहुत सारा बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, 600 तक पहुंच गए थे। जब मैंने घर लिया था तो अच्छा बेसमेंट वाला रेनोवेटेड घर अच्छे एरिया में, कॉलेज के पास, बस रूट वाले एरिया के पास फाइव फिफ्टी तक का ईजिली मिल रहा था इस टाइम के आसपास, जनवरी टू फरवरी 2022 जब पीक थी। अगेन रेंटल मार्केट, ये रियल एस्टेट मार्केट ऊपर नीचे होती रहती है। ये डिस्कस करने का जो पर्पस है वो ये है कि आपको बस एक एक्सपोजर मिले, आपको पता हो कि SARNIA शहर एग्जिस्ट करता है और वहां पे ये ये चीज़ें हैं, ये पेट्रोकेमिकल फैक्ट्रीज हैं, ये टेनेंट्स के सोर्सेज हैं, एवरेज नंबर्स रेंट्स के प्रॉपर्टी प्राइसेस के ये हैं, और इन वजहों से ये कैश फ्लो पॉजिटिव है और इन्हीं वजहों से मैंने भी SARNIA में अपना पहला घर लिया था आ, कुछ महीने पहले। तो बस शॉर्ट एंड स्वीट ही रखते हैं डिस्कशन, अगले हफ्ते फिर किसी और शहर के बारे में बात करेंगे और तब तक के लिए that's it and I hope it helps.